यह लास्ट है इस एकसेसाइस का लास्ट कोश्चन है M- M-1 upon 2 equal to 1 minus M-2 upon 3 कोश्चन को साल्व करते हैं देख यहाँ पे कोश्चन में कुछ ना हो तो हम M के नीचे 1 ले लेंगे 1 के नीचे 1 ले ले लेते हैं अब देख यह 1 और 2 कार्चम कितना होगा 2 1 के टेबल में 2 कितने बार में आता है 2 times में आता है तो M into 2 2 के टेबल में 2 1 times में आता है तो 1 into M minus 1 चीक है equal to 3 1 और 3 कार्चम 3 1 के टेबल में 3 कितनी टाइमस में आगा 3 times में तो 1 into 3 3 के टेबल में 3 1 times में तो 1 M minus 2 अब M into 2 कितना हो जाएगा 2 M minus अब M minus 1 को 1 से करेगे तो M minus वरी रह जाएगा बस इसका sign change हमें करना होगा 1 into 3 3 minus M minus 2 क्योंकि 1 से आप multiply करेंगे तो सेम रह जाएगा 2 M देखें minus M और minus minus plus तो यहां पर plus 1 आपको लिखना है sign change होता है ध्यान रखेंगे जब भी bracket में कोई चीज हो तो आप sign change करना ना भूलें क्योंकि फिर आपका answer गलत आजाएगा minus minus plus ठीक है अब इसे आप टलिस को solve कर ले 2 M में से M को subject करेंगे तो M बच जाएगा M plus 1 upon 2 और 3 और यहीं plus 2 है तो यह दोनों add हो जाएगा तो 5 5 minus M upon 3 अब इसे cross multiplication कर देते हैं 3 M plus 1 2 5 minus M 3 into M कितना हो जाएगा 3 M 3 को बन से आप multiply करेंगे तो 3 2 into 5 10 और 2 into M minus 2 M 3 M plus 2 M equal to 10 minus 3 3 M और 2 M कितना हो जाएगा 5 M और 10 minus 3 7 तो M की बच बन से कितना हो जाएगा 7 upon 5 5 final answer 5 5 5 5 6 6